इंदोर शहर में बड़ी संख्या में एडवाइसरी कमपनी संचालित हो रही है इन फर्जी एडवाइसरी कमपनीों की जांच के लिए एक S.I.T. कमिटी बनाई गई है जिसे सेवी से विशेश ट्रेनिंग दिलवाई जाएगी थानों में पेंडिंग पड़े मामलों की जांच ये S.I.T. टीम ही करेगी इंदोर शहर में कई फर्जी एडवाइसरी कमपनीों पर पुलिस कारवाही कर चुकी है हाल ही में विजनगर पुलिस ने एक फर्जी एडवाइसरी कमपनी को पकड़ा था जिसमें पांच लोग गिरफतार हुए थे जांच में इनके पास से करीब देड़ दरजन बैंक खातों की जांकारी भी पुलिस को मिली थी इसमें 14 करोड रुपाए का ट्रांजेक्शन मिला था ऐसे मामलों को देखते हुए S.I.T. टीम का गठन किया गया है S.P. आशुतोष बागरी ने बताया कि इसमें T.I. देविंद्र मरकाम, S.I. गुलाब सिंग रावत, सिपाही राजेश जोशी और दुश्यवद राठोर रहेंगे इस टीम को सेवी से बकायदार ट्रेनिंग भी दिलवाई जाएगी जो पुराना कभी चिट फंड हुआ करता था उसका ये नया रूप जो है इन्वेस्टमेंट एडवाईजिरी को रूप में देखनों को मिल रहा है इन दौर में और इसी को नेकडाउन करने के लिए एक प्रोफेस्टनली ट्रेंड टीम हम लोगोंने तयार की है इसलिए जितनी बी सिकायते हैं हमारे पुलीस के पास में विएन थानों में लंबित हैं चुकि वो सिकायते इसी जिनमें की एक्सपर्ट नालिज की जरूरत होती है शेडिंग की जरूरत होती है, सेभी के जो रूल्स हैं, जो 420 के और जो IPC के कुछ एक economic offense से related चीजे हैं, जो account and bookkeeping से related चीजे हैं, cyber forensic से related चीजे हैं, वो एक expert knowledge की जरूरत है उसमें, जिसमें कि वो विशेशगता थानों में हर किसी के पास होना संभोर नहीं है, इसलिए हम लोगों ने डिसाइट किया कि जितनी भी सिकायते हैं, हमारे थानों में लंबित हैं, investment advisory से related, वो सारी सिकायते एक जगए पर एक expert team को दे दी जाएंगी, जो कि उस्षी निस्पच्छ और विश्तित तरीके से जाच करेंगे.